दोस्तो दोस्तो आज मैं आपको एक पहानी सुनाओंगी तो कहानी शुरू करने से पहले अगर कहानी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजे मेरी और नहीनी कहानियों लिलाओं सुने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और अपने परिवायर दन और दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कर दीजे ताकि वे भी नहीनी कहानियों लिलाओं कहान न ले सके तो आईए कानी शुरू करते हैं और कमेंस में राधराधी लिखना बिल्कुल मत बूलिएगा तो आईए कानी शुरू करते हैं महाभारत लिखने के लिए व्यास जी को किसी योग्य व्यक्ति की तलाश हुई व्यास जी की तलाश करते करते शिवजी के पास जा पहुँचे और जाकर शिवजी से बोले हे प्रवू मैं महाभारत लिखना चाता हूँ और इस महत्वपून कारे को करने के लिए मुझे एक योग्य व्यक्ति की तलाश है शिव जी बोले आपके इस महत्वपून कारे को करने के लिए मेरा पुत्र गनेश आपकी साहिता करेगा गनेश जी महाबारत लिखते गए महाबारत पुरा हुआ तो व्यास जी ने गनेश जी से कहा महाबाओ मैंने 24 लाग शब्द बोलकर लिखाए आशर्रे है कि इस बीच आप एक शब्द भी ना बोले सर्वथा मोन बने रहे गनेश जी ने उत्तर दिया बाद रायन बड़े काम संपन करने के लिए शक्ती चाहिए और शक्ती का आदार सैयम है सैयम ही समस्ति सदियों का प्रदाता है वाणी का सैयम ना रख सका होता तो आपका ग्रंथ कैसे तयार होता ओम गंड गंड पते इनमा तो दोस्तों कैसी लगे आपको आज की कहानी आशा करती हूँ पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए मेरी और नहीं कहानी हो लिना है सुनिक लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने परिवार जनर दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कर दीजिए ताकि वे भी नहीं नहीं कहानी और लिलाओ का आनन दे सकें और कामेंट्स में रादे रादे लिखना बिलकूर मत भूलेगा और आज एक और नहीं वीडियो आने वाली है जिसमें मैं आपको अपने लड़ो गुपाल राधर रानी और बिहारी जी की शॉपिंग ओल दिखाऊंगी जो कि मैंने गुपतन अपरातरी के लिए शॉपिंगा